ये आपकी पूरी आसपास की लोकेशन है ये देखिए जो ये देख रहे हैं ये आपकी नहर रोड है hardly 100 मेटर की डिस्टेंस ही आपका मकान है देख रहे डिस्टेंस मातर 100 मेटर की दूरी पे ये आपको मकान मिल जाता है बहुत ही खूबसूरत बढ़िया मकान बना हुआ है लखनो शहर में जो सबसे पॉश एरिया कहलाता है जिसको बोलते हैं जानकी परोंग यहाँ पर पूरी फैमिली हर जगे रहती है अलो फ्रेंट्स मेरा नाम है गौरफ और आप सबी लोगों के लिए मैं कुछ मकान लेके आया हूँ तो जिस साइस का यहां पर मकान अवलेविल है उसका साइस है 1200 सकौर फिट का है और 1000 सकौर फिट का मकान है तो ये हमारे सारे मकान का front elevation है तो जैसा कि अभी आप देख रहे थे तो इसमें से हम आपको size बता देते हैं ये हमारा 1200 square feet का मकान है जिसका front है 24 का और 50 की depth है ये corner का मकान है एक ही unit available है जैसा कि अभी आप देखिए back side में देख भी पा रहे हूंगे बहुत ही सुंदर मकान है और अगर हम इसकी location की बात करते हैं तो जानकी प्रम लखनों में ये सारे आपको मकान मिल जाते हैं एरिया बहुत ही बढ़िया है नगर निंगम का total आपका ये area है और अगर हम इसकी location, proper location की हम बात करते हैं तो जानकी प्रवम में अगर आपने शुकला चौरहा देखा होगा, यानि कि जानकी पुम जो कोटसी रोड से कनेक्ट होता है, शुकला चौरहा, शुकला चौरहा से जैसे ही थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे बिलकुन मेन रोड पे, की नहरोड कहलाती है उसे हड़ी 100 मेटर की डिस्टेंस पे ये आपको चार मकान मिल जाते हैं जैसा कि देखे भी आप बैक साइड में देख पा रहे होंगे इसमें आपके टोडल चार मकान बने हुए है और अगर इसकी फेसिंग की हम बात करते हैं तो ये आपके सारे वेस्ट फेसिंग में मकान है और एक जो मकान है 1200 स्कॉर फिट का वो आपका कॉर्णर का मकान है बहुत ही बढ़िया मकान है आलिशान मकान बना हुआ है आप लेके रहना चाहते हैं तो तुनाद आप रह सकते हैं बहुत ही कोकी प्राइम लोकेशन ये सारे मकान आ जाते हैं और ये स सारा का सारा आपका जानकी प्रॉम एरिया लगता है और भी मैं एक महत्पूर्ण आपको बात बता देता हूं अगर आप मकान का असिस्मेंट करवाना चाहते हैं नगार निगम में तो वह आपका मकान भी असिस्मेंट हो जाएगा तो चलिए चलते हैं मकान के अंदर और डीटेल में इससे आपकी बात करते हैं चलिए चलते हैं मकान के अंदर और डीटेल में विस्तार पूर्वग मकान के बारे में चर्चा करते हैं तो ये हमारे सारे मकान का front elevation है तो जैसा कि भी आप देख रहे थे तो इसमें से हम आपको size बता देते हैं ये हमारा 1200 square feet का मकान है जिसका front है 24 का और 50 की depth है ये corner का मकान है एक ही unit available है अगर आप लेना चाहते हैं तो इसको आप ले सकते हैं ये corner है तेके सामने आप देख सकते हैं ये आपका सीधा रास्ता जा रहा है और ये ही आपका सीधा connect हो जाता है नहर रोट पर जो की जानकिप्रों कहलाता है शुकरा चौरा तो ये आपका 1200 square feet का ये corner का मकान हो गया उसके बाद में आपका एक मकान और है 1200 square feet का ये है इसका भी size आपका 24 feet का front है 50 की depth है इसके बाद में हमारा एक तीसरा मकान आता है जो की अभी आप देख रहे हैं ये आपका 1200 square feet का मकान आपका अबलेविल है ये बाद current time में आपकी 4 मकान अबलेविल है जैसा आपका budget है budget के अनुसारा आप मकान को ले सकते हैं ये हमारा 1200 square feet का है इसके बाद में ये आला हमारा 1000 square feet का है लेना चाहते हैं आप 1000 का भी ले सकते हैं 1100 का भी ले सकते हैं और 1200 का भी ले सकते हैं मकान आपका अबलेविल है तो चलिए सबसे पहले हम आपको लेके चलते हैं मकान और इसी मकान की हम आपको detail बताते हैं तो जैसा कि अब आप मकान देख रहे हैं हमारा, यह 1100 स्कारफिट का मकान है, जिसमें की सामने का जो फ्रेंट है, यहां से लेकर यहां तक का, यह 22 फिट का फ्रेंट है, पूरे सेपरेट सब के पिलर हैं, आपका कम्प्रीट मकान आपको मिल जाता है, तो जैसे ही आप एंट और यह आपकी यहां पर कार्प खड़ी हो जाएगी, यह देखे आप देख सकते हैं, बहुत ही बड़ा स्पेस है पोश्च का, जो कि 1100 स्कारफिट होने की वज़े से इसमें साइज आपका बढ़िया मिल गया है, यह आपका स्पेस तोटा हो जाता है, लॉन, समर्ट से बि पूलते मकाम में कहा हुआ है, तो यह आपका यहां पर समर्ट से बिल हुआ है, और यह आपकी पूरी विंडो लगी हुई है, यह देखें, तो हम चलिए चलते हैं, और मकाम को डिपेल में जानते हैं, यहां पर जैसे ही आप एंट्री करेंगे, तो सबसे पहले एक आपको पूंट मिल जाता है यहां पर, कोकि बहुत से लोग नहीं जानते हैं कि inverter कहां लगा है या पूंट कहां पर है, तो इनवर्टर का पूंट आपका यहां पर है, एंट्री करने के लिए आपको दो दरवाज़े बिल जाते हैं, एक आपका गैस्ट्रूम से एंट्री है, एक आ आप देख सकते हैं, complete, जिसमें की friend में आपकी सारी window लगी है, window आपकी double जालीदार है, यानि कि इधर से window रहेगी और इधर से एक शीषा रहेगा, same pattern में यहाँ एक दर्वाजा रहेगा, एक आपका आगे से जो यह पला रहता है, जाली वाला वो भी रहेगा यहाँ पर, और उपर अगर आप देखेंगे, तो यहाँ पर आपको complete for selling का work मिल जाता है, यह देखें इस ट्रैप से, अभी यह मकान almost complete है, थोड़ा से इसमें work बाक यह आपका drawing room का space हो गया, बहुत ही बढ़िया, और इसके बाद में अगर आप बढ़ेंगे, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा kitchen, बहुत ही बढ़िया आपको यहाँ पर kitchen मिल जाता है, जिसमें कि आपको यहाँ सिंक मिलता है, और यह आपका kitchen टॉक हो जाता है, यह देखे ventilation का बहुत खास तोर पे ध्यान रखा जाता है, जिसमें कि यहाँ पर आपको एक window लगा कि दी गई है, और यहाँ से एक आपका door complete हो जाता है, यह देखे, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं, और इसी से जो आपकी entry है, अगर आप यहाँ से जाते हैं, उपर stairs से, तो आप सी इन ही kitchen में आ जाएंगे, entry करने के हमारे दो point है, एक इस दरवाज़े में जाएंगे आप और इस दरवाज़े जाएंगे, एक यह bedroom हो गया आपका, तो काफी बढ़िया bedroom की space है, यह देखिए और इस bedroom में आपको यहाँ पर एक window मिल जाते हैं, तो window का size बहुत ही बढ़िया ह लगबक 3 by 5 की आपकी window होगी, ventilation के लिए, और इसी तरह से, आप अगर इधर आएंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको एक space मिल जाएगा, hand wash करने के लिए, shower बिलता है यहाँ पर, और यह आपका toilet हो जाता है, complete, इस toilet के बाद में उपर अगर आप देखे जाता है, और जो यह space अभी आप देख रहे हैं, यहाँ पर जो आप खड़े होते हैं, यह आपका पूरा space dining का है, यह देख सकते हैं, पूरा dining space, तो one bedroom set आपका यहाँ पर हो जाता है, one bedroom set आपका यहाँ पर हो जाता है, आप इस bedroom में जैसे ही entry करेंगे, तो entry करते हैं, यह आ पी किया गया है सीधा और इसी से आप जब आएंगे इधर तो इसमें देखेंगे यह आपको एक स्पेस मिलेगा जो कि एज़ाब स्टोरूम इसको यूज़ कर सके हैं यह देख रहे हैं यह आपका स्टोरूम हो गया इस्टोरूम के बाद में यह आपका एक ट्वालेट है जो की वेस्टेन ट्वालेट है वेस्टेन ट्वालेट के तौर पर इसको यूज़ किया जाता है और उपर का जो आप आगन देख रहे हैं यह आपका आगन हो गया उपर से वेंटिलेशन के लिए तो ventilation के परपस से यहां पर दिया आता है एक यहां पर आपका hand wash के लिए दे दिया जाता है जगह यह अपके रफ़े हो और यह पूरा आपका m desserts बन के तयार Old साइज्ड के अर्वम डिस्करशन की बात करते हैं मैंने में आपके स्ट्राट की में है यानि कि 1000 sqft का जो मकान आपको मिलेगा 48 लग का है तो उसी के according 1100 sqft का भी available है और 1200 sqft का भी available है इसमें एक चीज इंपोर्टेंट यह आ जाती है कि अगर आप starting में आते हैं 1200 sqft का मकान है जो कि corner का है वो भी आपको normal rate में हम आपको दे देंगे क्योंकि उसमें कोई corner का कोई charges नहीं लगेगा तो बहुत ही बढ़िया मकान है जैसा कि देखे अभी आप देख पा रहे हैं वे सारा का सारा तो जैसा कि देखे आपने मकान को internal देखा है बहुत ही खूबसूरत बढ़िया मकान बना हुआ है लखनो शहर में जो सबसे पॉश एरिया कहलाता है जिसको बोलते हैं जानकी पुर्म यहां पर पूरी families हर जगे रहती है और properties के यकीन मानिये लगातार rate बढ़ते जा रहे हैं जो जिस rate पे पहले लिया था वो धीरे-धीरे सारी valuation increase हो रही है तो अगर आप लेने के मूर बना के चलना है अगर आप लेना चाहते हैं property को आप हमसे संपर्क कर सकते हैं इसमें आपको 1200 इसको आफिट का 1100 का और 1000 का वरतमार समय में available है हम आपको दे देंगे तुरंट आप इसको रहना start कर सकते हैं क्योंकि आसपास सारे मकान complete आपके बने हुए है bank loan आपकी यहाँ पर हो जाएगी तुरंट आप registry कराए तुरंट आप day one से रहना इसको start कर सकते हैं तो चलिए हम थोड़ा सा चलते हैं उपर और उपर से भी हम आपको दिखाते हैं कि किस तरहीके से हमने आसपास का जो colony है environment है वो कैसा environment है तो अच्छे का देखा अब हम लेके चलते हैं आपको उपर और जैसा कि देखिए आप यह सब देख रहे हैं इसटी के अभी यहाँ पर साइट से रेलिंग लगेगी complete और यह रेलिंग लगते हुए पूरा मकान complete हो जाएगा यह जो स्पेस देख रहा है सब में आपकी लग जाएगी इस दर्वाजा आपका लगा हुआ है और यहाँ से देखिए आप देख सकते हैं यह आपकी पूरी आसपास की location है यह देखिए जो यह देख रहे हैं यह आपकी नहर रोड है hardly 100 meter की distance यह आपका मकान है देखरें distance मात्र 100 meter की दूरी पे यह आपको मकान मिल जाता है ready to move जानकी प्रम मकान में में अच्छी location है तो आशा करते हैं आपको हमारी property समझ में आई होगी visit आप जरूर करना चाहेंगे हमारी property को आप जल्दी से जल्दी आईए अपने आप मकान को जल्दी से book कराईए नौरात्री आने वाली है तो जब तक खतम ना हो जाए उससे पहले आप लोग इसको book करावाली है thanks for watching good bye